स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आज फिर से आप सभी के बीच में द्रव्यगुण और द्रव्य परिचय के अंतर्गत जो हम औषधि परिचय की जो सीरीज़ देख रहे थे उसके अंतर्गत दूसरी क्लास लेकर के आप सभी के बीच में है। इस क्लास में हम एक और औषधि द्रव्य को देखेंगे, उसकी प्रकृति को जानेंगे, उसके औषधि गुणों को जानेंगे, उसकी स्वरूप संरचना और उत्पत्ति स्थान को देखेंगे। इससे इस औषधि द्रव्य से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है आप सभी को इस क्लास में दी जाएगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। तो देखते हैं कि कौन सी औषधि जो है इस क्लास में सम्मिलित की गई है। तो इस क्लास की जो औषधि है, आज का जो औषधि पौधा है जिसे हम कहते हैं कायफल या कटफल कहते हैं। कायफल या कटफल इसका नाम है। संस्कृत में इसे जो है हम कटफल कहते हैं। क्या कहते हैं? कटफल। और हिंदी में कायफल इसको हम कह सकते हैं। औषधि पौधे का आप चित्र देख सकते हैं यहाँ पे। थोड़ा सा अगर देखें तो इसके जो भी फल आपको दिख रहे हैं कांटेदार फल होते हैं और लीची की तरह इसकी संरचना आपको दिख, लीची का जो फल है उसके तरह यह जो है दिख रहा है और इसी तरह की संरचना आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो यह जो पौधा है आयुर्वेद में विवेचना के अनुसार अगर बोला जाए तो गणों के द्रव्यों के अंतर्गत अगर गण बोले इसका कि किस तरह के रोगों में काम में लिया जाता है, तो यह जो है शुक्र शोधन, संधानी और वेदना स्थापन समूह का एक पौधा है। मतलब यह कि यह जो है हमारे वीर्य का शोधन करने का कार्य करता है कि जो शुक्र है वीर्य के अंतर्गत जिससे नई संतति की उत्पत्ति होती है, उनमें अगर कोई कमियां हैं तो उनका शोधन ये करता है। इसके अतिरिक्त यह जो है संधानी है, संधान जो है इसके द्वारा किया जाता है। इसके अतिरिक्त वेदना स्थापन भी है। संधान करने का मतलब ये हो गया कि एक तरह से फर्मेंटेशन की प्रोसेस जो है, जिस प्रोसेस से आसो अरिष्ट बनता है, उस तरह की प्रक्रिया जो है शरीरगत इसके द्वारा होती है। वेदना स्थापन है, ये वेदना का स्थापन इसके द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो आपको इसमें यह समझना है कि यह कायफल या कटफल जो है किस गण का पौधा है, शुक्र शोधन, संधानी और वेदना स्थापन गण का। ठीक है, कुल इसका कौन सा है, कटफल या मिरिकेसी कुल का यह पौधा है। हिंदी नाम अगर बोलें तो कायफल इसे कहते हैं। हिंदी में इसे हम क्या कह रहे हैं, कायफल। तो दोनों नाम लिखा हुआ है, कायफल और कटफल। संस्कृत में इसे हम कहते हैं कटफल और महावलकल। महावलकल इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि इसका, क्यों महावलकल कहा जा रहा है, क्योंकि इसका तना इसका तना नहीं वल्कल है तो छाल, इसका छाल मोटा होता है। कैसा होता है? मोटा होता है, इसलिए इसे महावल्कल कहा जाता है। छाल मोटी होने के कारण इसे क्या कहते हैं? महावल्कल कहते हैं। लैटिन नाम क्या है इसका? मीरिका एस्युलेंटा। मीरिका एस्युलेंटा इसका लैटिन नाम है, देख सकते हैं मीरिका एस्युलेंटा इसके लैटिन नाम को बताया गया। तो बार बार कहते हैं कि जब भी द्रव्य परिचय दिया जाए तो उसमें इन चीज़ों को कवर करना बहुत ज़रूरी है। गण हो गया, कुल तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हिंदी नाम, संस्कृत नाम, लैटिन नाम, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब बात करते हैं इसके उत्पत्ति स्थान की। यह वृक्ष जो है कहाँ पाया जाता है, किन किन जगहों पे विकसित होता है? तो यह जो है उत्तर पंजाब में गढ़वाल, कुमायूं, खासिया, खासिया जो पर्वत है और सिलहट में विशेषतः पाया जाता है। और यह जो लगभग है तीन से छः हज़ार फीट की ऊंचाई तक पाया जाता है। तो उत्तर पंजाब में जो भी स्थान विशेष बताए गए हैं, गढ़वाल है, कुमायूं है, उसके अतिरिक्त खासिया पर्वत है सिलहट में विशेष तौर पे लगभग तीन से छः हज़ार फीट ऊंचाई तक यह जो है वृक्ष देखने को मिलता है। तो हमने जाना इसका एक सामान्य सा परिचय। आगे देखते हैं यह जो वृक्ष है किस तरह से अपने औषधि गुणों के कारण क्या-क्या चीज़ें जो है शरीर में परिवर्तित करता है। रोग, रोगों पे क्या गुड़ को देख रहे हैं तो गुड़ के अंतर्गत जब भी गुड़ की बात होती है तो इसमें इसके रस को बताया जाता है, वीर्य विपाक को बताया जाता है। तो यहाँ पे हम देखें तो सबसे पहले गुड़ के अंतर्गत दिया है कि यह लघु है और तीक्ष्ण है। क्या है? लघु और तीक्ष्ण गुड़ का है। तो तीक्ष्ण का मतलब जिससे शरीर में तेजी से यह अवशोषित होता है, और लघु कहने का मतलब क्या है कि यह जल्दी डाइजेस्टेबल है, आसानी से पच जाता है। विपाक की बात करेंगे तो इसका विपाक कटु है। तो जब विपाक कटु है, रस इसका हो जाता है कषाय, तिक्त और कटु। रस कषाय, तिक्त, कटु है, विपाक भी क्या है? कटु है। जब विपाक कटु होता है तो वीर्य उष्ण हो जाता है, जिसको हम कहते हैं तासीर। वीर्य क्या है? तासीर, मतलब कि कटफल का वीर्य जो है उष्ण होता है, विपाक कटु है और रस देखिए कषाय, तिक्त और कटु है। तो विपाक हो जाता है कटु, वीर्य हो जाता है उष्ण। जब दोष कर्म की बात करें कि किन किन दोषों में यह कार्य करता है, किन किन दोषों पे कार्य करता है, तो दोष कर्म जो है पहले ही बताया गया उष्ण वीर्य है। अब उष्ण वीर्य होने के कारण क्या करता है? कफ वात शामक है, मतलब कि कफ और वात का शमन करना इसका कार्य होता है। कफ और वात का शमन करता है। जो भी उष्ण प्रकृति के जो भी औषध द्रव्य हैं वह अपनी उष्णता के कारण कफ का भी शमन करेंगे और वात का भी शमन करते हैं, ठीक है। तो जब हम बार बार कहते हैं कि जब विपाक है ना, तो विपाक क्या है, जठराग्नि का विषय है। जिस रस की जो चीज़ें होती हैं अगर हम उसको खाते हैं तो हमारी जठराग्नि उसको रस परिवर्तन कर करके ही पचाती है। तो जो रस परिवर्तन होता है उसे ही विपाक कहते हैं, ठीक है। जो जठराग्नि द्वारा जो रस ग्रहण किया जाता है उसे विपाक कहते हैं। तो कटु विपाक यह होता है, रस कसाय तिक्त और कटु है, वीर्य उष्ण है, और उष्ण वीर्य के कारण यह जो है कफ वात शामक का कार्य करता है। अब दोष प्रयोग करें, दोष प्रयोग का मतलब कि किन किन दोषों पे इसका प्रयोग किया जा सकता है। दोष कर्म तो पता चल गया आपको कि कफ और वात का शमन करता है, किन किन दोषों पे हम इसका प्रयोग करते हैं। तो क्या कह रहा है, पहले ही बोला कि कफ वात शामक है, तो यहाँ पे भी वही चीज, कफ वात हर होने से इसका प्रयोग कफ वात जन विकारों में करता है। आसान चीज है, पहले ही बता दिया कि दोष कर्म क्या है, कफ और वात शामक है, मतलब कि कफ और वात का शमन करता है। इसलिए दोष प्रयोग भी अगर हम करेंगे तो इन्हीं दो, दो दोषों पे कार्य जो है इसका करेंगे या प्रयोग करेंगे। तो किन दोषों पे कार्य करना है, प्रयोग करना है, कफ वात हर है तो इसलिए इसका प्रयोग जो है कफ वात जन्य विकारों में करते हैं, मतलब कि कफ से संबंधित जो विकार हो रहे हैं और जो वात से संबंधित जो बीमारियां हो रही हैं उसमें हम इसका प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त अगर प्रयोज्यांग की बात करें कि इसका कौन कौन सा भाग प्रयोग में लेते हैं, तो सबसे ज़रूरी चीज़ यह है कि इसका हम जो है त्वक, त्वक मतलब छाल प्रयोग में लेते हैं, छाल ही प्रयोग में लेते हैं। अब प्रयोज्यांग बता दिया गया तो आपको समझ जाना चाहिए कि जब छाल प्रयोग में लिया जा रहा है तो क्या चीज़ें हम प्रयोग में ले सकते हैं। तो सबसे ज़रूरी चीज़, अगर वही अर्जुन त्वक रहता, अर्जुन की छाल होती तो हम उसका चूर्ण भी प्रयोग लेते, उसके छाल का क्वाथ भी बनाते, तो वहाँ पे द्रव रूप और चूर्ण रूप दोनों की मात्रा लिखनी होती, लिखा जाता। लेकिन यहाँ पे बस छाल के चूर्ण की बात की जाती है, इसका चूर्ण प्रयोग में लिया जाता है। इसलिए जब मात्रा की बात होगी तो चूर्ण प्रयोग में लिया जाता है तीन से छः ग्राम, कम से कम तीन ग्राम और ज़्यादा से ज़्यादा छः ग्राम की मात्रा इसकी प्रयोग में ली जाती है। और पहले ही बताया गया ना कि यह शोथहर गण का औषधि वृक्ष है, शोथहर गण का है। शोथहर गण का कहने का मतलब यह शोथ का शमन करता है, ठीक है। और पहले ही बता दिया कि कफवात हनन का कार्य करता है, तो इस तरह से कफ और वात में हनन का कार्य करेगा। इससे जो योग बनते हैं, योग जब विशिष्ट योग की बात की जाए तो मतलब इससे कौन-कौन से औषधीय योग बना करके बाजारों में बेचे जाते हैं, किन-किन औषधि योगों में ये मिलाया जाता है। तो एक आता है कटफल आदि क्वाथ। तो कटफल आदि क्वाथ मतलब कि कटफल से जो क्वाथ तैयार किया जाता है। अब देखिए यहाँ पे जो क्वाथ अभी हमने बताया प्रयोज्यांग में त्वक प्रयोग में लिया जा रहा है, तो यहाँ पे चूर्ण की मात्रा बस बताई गई, ज़्यादातर चूर्ण प्रयोग में लिया जाता है इसलिए चूर्ण की मात्रा बताई गई है। और जो क्वाथ आदि जो आप मार्केट में जो योग बनाए जा रहे हैं इससे, तो बस कटफल के नहीं है, इसलिए यहाँ पे मात्रा नहीं बताई गई है। कटफल आदि क्वाथ कहने का मतलब क्या है कि कटफल इसमें मिला हुआ है, कटफल इसमें मिला हुआ है, इसलिए इसको कटफल आदि क्वाथ कहा जा रहा है। तो कटफल आदि क्वाथ और यहाँ पे कह रहा है कि हकीम लोग इसके पुष्पों का तैल, हकीम का मतलब कि जो यूनानी हकीम हैं, वैद्य हैं, यूनानी जो पद्धति से जो वैद्यकीय कार्य करते हैं, वो क्या करते हैं, इनके पुष्पों से तेल निर्माण करते हैं, जिसको ये कहते हैं दुहुल कंदूल। क्या कहते हैं? दुहुल कंदूल। और इस तेल का भी प्रयोग किया जाता है। और इस तेल का प्रयोग किस चीज़ में करते हैं? वेदना स्थापन में किया जाता है। ठीक है, तो हमने कायफल और कटफल के अंतर्गत क्या चीज़ें पढ़ ली। सबसे पहली चीज़ हमने गढ़ को देखा कि किस गढ़ का यह पौधा है, किस तरह से प्रयोग में लिया जाता है। फिर हमने इसका हिंदी नाम, लैटिन नाम और इसके परिचय को हमने कवर किया। इसी तरह से अन्य औषधि द्रव्यों के अंतर्गत जो अन्य औषधि पौधा आएगा उसके इंट्रो को हम देखेंगे, उसके परिचय को देखेंगे, उसके विशिष्ट योगों को देखेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि अभी तक यदि आपने आयुर्वेद फार्मासिस्ट की, आयुर्वेद स्टाफ नर्स की क्लासेस परचेज नहीं की हैं तो आपको बता दें कि जल्दी ही एग्ज़ाम की डेट अनाउंस होने वाली है आयुर्वेद स्टाफ नर्स की, और साथ ही साथ कुछ दिनों बाद आपकी भी परीक्षा की तिथि आ जाएगी। जो भी आयुर्वेद फार्मासिस्ट हैं, उत्तर प्रदेश के जो विद्यार्थी हैं, उनकी भी परीक्षा की तिथि आने वाली है। और अभी तक अगर आपने क्लासेस परचेज नहीं की है तो क्लास जल्द से जल्द परचेज कर लीजिए। आपको अभी एग्ज़ाम से रिलेटेड जो आयुर्वेद स्टाफ नर्स हैं, एग्ज़ाम से रिलेटेड अपडेट आप सभी को जल्दी दी जाएगी, तो इससे आप तैयारी करते रहिए और क्लासेस परचेज करके हमसे जुड़े रहिए ताकि आपका नुकसान ना हो। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।